काकी जी, आप इतनी सुबा सुबा कहां से आ रहे हैं? जिगार? समार? अब क्या हुआ, काकी जी? काकी जी, फिर कोई बखेडा खड़ा हो गया? जिगार, यह जरूरी नहीं है कि हर वक्त बखेडा खड़ा हो. कभी-कभी महत्वपुर्ण बात भी होती है, जो परिवार के सदसे एक दूसे से करते हैं. मैं अब जो कुछ भी बताने वाली हूँ, वो मैं चाहती हूँ कि तुम परिवार के सदसे होने के नाते, सुनो. क्योंकि यह तुम्हारा फर्ज भी है और अधिकार भी. क्या कहना चाहती है? सब चल क्या रहा है, परी? I don't know. क्रिपया, दो मिनिट धहरे रखोगे, जिगर, ताकि मैं अपनी बात तुम्हें पता सको. बात यह है कि… जै, वीरू, प्रियल, कैसे मेरे बच्चे सब? अच्छा हुआ कि आप सब ही लोग आ गये. आप सब भी परिवार के सदस्य है. इसलिए मैं जो कुछ भी आप सब को बताने जा रहे हूं, वो चाहती हूँ कि परिवार के सब ही सदस्य सुने. ओ गौड, लगता है आज घरीबों को खाना, कपड़े बाटने का प्रोग्रम है, दादी जे का. मौनीका, मैं आप यह आई जेगा. इसलिए? इसलिए भी आप सब्सक्राइए? इसलिए, जीगर. इसलिए, आप सब्सक्राइए? इसलिए, आप सब्सक्राइए? झाल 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 मैं आप सब को यही बताना चाहती हूँ कल मेरी कोपी वव का इस घर में आखी दिन है आखी दिन मतलब कहां जा रहे हैं कोपी भावी कल मेरी कोपी वव की बिदाई कल मेरी कोपी वव अपने ससुराल जायेगी डॉक्टर कृष्णा की तुलहन बन कर कि बिदा आखी दिन मतलब कोपी जाखी के तुलहन बना जाखी वव क्या की देवेगी बन कर कि भावेगी करैंगी क्वा़ जाखी दिन है आपका दिमाग खराब हो गया है काकी जी एक मिनिट किसी को भी चलाने के आवश्यक्ता नहीं है विद्या दिक्रा बच्चो को और गोपी वव को उसके कमरे में लेकर जाओ फिर बात करेंगे यह सब क्या है काकी जी आप ऐसे बात सुनोगे गोपी वव की स्थिती हम सब से छिपी नहीं है हम सब गोपी वव की स्थिती अच्छी तरह से जानते हैं इसलिए मैंने बहुत सोच समझ कर यह फैसला लिया है हम सब एक परिवार है और परिवार होने के नाते चिकर आप सभी को मुझ पर विश्वास होना चाहिए कि मैंने जो वैसला लिया है वो गोपी वव की वर्तमान स्थिती को देखते हुए उसके भविश्य के लिए सबसे अच्छा परियाय है मेरे हम दिकरा के स्वर्गवास को पात साल हो गया है मेरी गोपी वो तब से लेकर आज तक एक सिंदा लाश बन गई है और मैं चाहती हूँ कि बस सब बहुत हुआ उसकी बंद पड़ी हुई घड़ी जैसी जिन्दगी की एक नई शुरुवात हो आप उनके जीवन की नई शुरुवात करें या उसको अंस कर रही है वो गोपी एहमोदी है एहमोदी उनका वुजूद है और आप उनके वुजूद को इस तरह से खतम नहीं कर सकती आप तोच भी कैसे सकती है गोपी बैंके दूसरी शादी के बारे में अरे लोग क्या कहेंगे उसके बार में सोचा है अपनी है हाई नो यह तो ब्रेकिंग न्यूस बनेगी यह मैं कभी होने महीं होने ही तो कि यह बखवास था आप बखवास वो नहीं है जो मैं कह रही हूँ बखवास वो है जो तुम सब सोच रहे हो किसी भी औरत का वजूद उसका अस्तित्व उसकी पहचान इसी मर्द पर निर्भर नहीं रहती समझी गयो जिगार और तुम किसकी बात कर रहे हो तुम मेरी गोपी वव की बात कर रहे हो इतनी जल्दीक अपनी गोपी भावी को भूल गए बात स्पष्ट रूप से सुन लो आज मोधी परिवार का अस्तित्व गोपी मोधी की वजूद से है आज मैंने अपनी गोपी वव की जिंदगी की नए सीरे से नई शुरुआत करने की बात की तो जिगर तुम उत्तेजित क्यों हो रहे हो भूल गए जिगर जब राशी का स्वर्गवास हुआ था तो तुमने भी जीना छोड़ दिया था जिंदगी से मूँ मोड लिया था याद है ना उर्मिला बेन याद है ना तुम्हें परीधी वो मेरी गोपी बोधी ही थी जिसने तुम्हें नया जीवन शुरू करने के लिए प्रेरित किया अपने परिवार के लिए मेरी गोपी वोधी उसे अपती पूरी जिंदगी खपा दिये और आप सब लोग ने मेरी गोपी वोधी को एक समान समझ कर इस घर में रख दिया कि क्या कह रही है आप अपने परिवार के लिए अपनी गोपी भावी के लिए अपने रिष्टों के लिए जरा मैं भी तो जानू जिगर बस कीजिए आप जो करना चाहती है वो गलत है अपनी अपने ऊमर तो देखिए नानी बंचुकी है वो नानी और इस उमर में आप उनके दूसरी शादी करवाएंगी और काकी जी आप क्या जानती है उस डॉक्ट्टर के बारे आपने गोपी बन की हालत देखिए एक ऐसी अअगरत के साथ वो डॉक्टर क्यों शादी करन इसके बारे में कभी सोचा है आपने बस बस जबान को लगाम दो परिदे ऐसी आउरत जिसे तुम ऐसी आउरत ऐसी आउरत कह रही हो वो मेरी गोपी वह है आज यदि तुम यहाँ खड़ी हो तो वो मेरी कोपी वह वजह से वर्ना तुम्हारी ओकाथ क्या है कि तुम मेरे परिवार की बहू बनो तुम इस परिवार की बहू बनो इस बात के खिलाफ ता पूरा मोधी परिवार सिवाई एक औरत के मेरी गोपी वह है आज तुमारा अस्तित्व मेरी गोपी वह ने तुम्हें दी हुई भीक है शर्मानी चाहिए तुम्हे एसान परामोश साथ निभाना साथिया आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूट्यूब पेज को